2022 जाने वाला है और 2023 आने वाला है। लोग बड़ी बेसब्री के साथ नए साल का इंतजार कर रहे हैं। कोरोना के चलते दो साल तक लोग New year सेलिब्रेशन से दूर रहे थे, इसलिए इस बार लोगों का इरादा पिछले दो साल की भड़ास निकालने का है। हर तरफ नए साल के स्वागत की तैयारी चल रही है। लोग पार्टी में जाने की प्लानिंग कर रहे हैं और किस तरह से New year को सेलिब्रेट किया जाए, इसके लिए नए नए आइडियाज तलाशे जा रहे हैं। नए साल का स्वागत हो और पटाखे ना फूटे और जोरदार आवाज के साथ डीजे ना बजे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। लेकिन इस साल कुछ अलग होने जा रहा है, क्योंकि इस बार पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी की सरकार एक कड़ा कदम उठाने जा रही है। राज्य के पर्यावरण मंत्री मानस भुइयां ने ध्वनि प्रदूषण यानी आवाज की वजह से होने वाले पॉल्यूशन को रोकने के लिए एक बड़ा फैसला लिया है, जिसके तहत पूरे बंगाल में 31 दिसंबर और 1 जनवरी को पटाखे छोड़ने यानी आतिशबाजी पर पाबंदी लगा दी गई है। सिर्फ यही नहीं, 31 दिसंबर की रात और 1 जनवरी को बंगाल में कहीं भी डीजे नहीं बजाया जाएगा और अगर किसी ने ऐसा किया तो पुलिस उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेगी। मंत्री मानस भुइयां ने कहा कि 31 दिसंबर और 1 जनवरी को रात 9 बजे से लेकर 11 बजे तक किसी भी तरह की आतिशबाजी पर पाबंदी रहेगी। इस दौरान डीजे पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। कोई नियम तो नहीं तोड़ रहा है, इस पर नजर रखने के लिए पुलिस को हिदायत कर दी गई है। जिस जिस इलाके में डीजे किराए पर लिया जाता है, उसकी विस्तृत रिपोर्ट राज्य के हर थाने को पहले ही सौंपी जा चुकी है। बता दें कि हाल ही में हुए फुटबॉल वर्ल्ड कप के फाइनल में अर्जेंटीना की शानदार जीत के बाद राज्य भर में जमकर पटाखे छोड़े गए। रात भर लोग सड़कों पर हुल्लड़ मचाते रहे, जमकर डीजे बजाया गया, जिससे आम लोगों को काफी परेशानी हुई। 31 दिसंबर की रात और 1 जनवरी को भी लोगों को इसी तरह की परेशानी का सामना करना पड़ेगा। इसलिए कुछ दिनों पहले Kolkata के कुछ प्रमुख वरिष्ठ नागरिकों ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को पत्र भेजकर नए साल के मौके पर पटाखों और डीजे के शोर से बचाने की अपील की थी। मुख्यमंत्री को लिखे खत में उन्होंने आतिशबाजी, शोर, म्यूजिक सिस्टम और लाउड स्पीकर के अंधाधुंध इस्तेमाल से होने वाले पॉल्यूशन यानी ध्वनि प्रदूषण के खतरे का जिक्र किया है। उन्होंने ध्वनि प्रदूषण को रोकने के लिए कदम उठाने की सरकार से अपील की है। बुधवार को पर्यावरण मंत्री मानस भुइयां ने इस पत्र की जानकारी देते हुए कहा कि सरकार या मुख्यमंत्री को पत्र लिखने का अधिकार सभी को है, लेकिन उन्होंने अभी तक वो पत्र नहीं पढ़ा है, इसलिए उस बारे में कुछ भी नहीं कह सकते हैं। लेकिन इतना तय है कि 31 दिसंबर और 1 जनवरी को ना तो पटाखे फोड़े जाएंगे और ना ही डीजे बजाया जाएगा। सभी चीज़ों पर, शोर मचाने वाली सभी चीज़ों पर पाबंदी रहेगी।